अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम करें nazam 3 barsatkibharain, इसके अशार की tashreeh कर रहे हैं। इसके पहले चार अशार की tashreeh मैं अपलोड कर चुकी हूँ। आज हम करेंगे बंद नंबर पाँच से सात तक। और अब अगर आपको हमारी videos पसंद आ रही है तो हमारे चैनल को पहले जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, हमारी videos को लाइक और शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि हम मज़ीद कौन सी videos देखना चाहते हैं। बंद नंबर पाँच इसकी हम tashreeh करेंगे। बंद देख लेते हैं। बोले भई बटेरे, कमरी पुकारे कूकू, पीपी करे पपीहा, बगले पुकारे तू तू। क्या हुदों हुदहुदों की हक हक, क्या फाख्ता की who who, सब रट रहे हैं तुझको, क्या पंख क्या पखेरू, क्या क्या मची है यारो barsatkibharain। नज़म का नाम barsatkibharain, शायर का नाम है नज़ीर अकबर आबादी। अल्फाज के मायने देख लेते हैं। भई भई का मतलब होता है बिया की जमा, एक खूबसूरत चिड़िया नुमा परिंदा, ठीक है। पपी पीपी पीपी का मतलब होता है पपीहा जो होता है उसकी आवाज को कहते हैं। और पपीहा एक पहाड़ी परिंदे का नाम है जो नहायत ही खुश कुन आवाज जिसकी होती है, खूबसूरत आवाज होती है। बगले, बगला एक आबी परिंदा है और उसकी दराज गर्दन परिंदे का नाम है जो कि अक्सर पानी के किनारे पर रहता है और मछलियां पकड़ पकड़ कर खाता है। हुदहुदो, हुदहुदो, हुदहुद जो है वो एक मशहूर खूबसूरत परिंदे का नाम है जिसके सर पर ताज होता है, ठीक है। इसके बाद है हक हक, हुदहुद की आवाज होती है, ठीक है, इसको कहते हैं। उसके बाद है फाख्ता, सुर्खी माइल खाकस्तरी रंग का कबूतर से कदे छोटा परिंदा होता है जिसकी गर्दन में काली धारी होती है। Who who, who who का मतलब फाख्ता की आवाज को कहते हैं। और रट, बार बार एक ही बात कहे जाना या एक ही बात को रिपीट करना, दोहराना जो है वो उसको कहते हैं। पंख, पंख कहते हैं पर को या बाजू को। फकेरू परिंदा। अब चलते हैं बंद नंबर पाँच की tashreeh की तरफ और देखते हैं कि इस नज़म में जो नज़ीर अकबर आबादी हैं वो क्या कहते हैं। इस नज़म में नज़ीर अकबर आबादी ने इस नज़म बरसात में बरसात के मौसम की और बरसात के बाद की मंजर कशी की, की है, बड़े खूबसूरत अंदाज में की है। और इस बंद में शायर बरसात के मौसम की मुसव्वरी कर रहे हैं। बरसात का मौसम हर तरफ छा गया है, हर ज़ीरू बरसात के मौसम से फ़ायदा उठा रहे हैं, लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं।
और मौसम बारह, मौसम बारह से ना सिर्फ इंसान अपना दिल लुभा रहा है बल्कि चरिंद और परिंद भी इस खूबसूरत और मौसम के दिलकश और हसीन मनाजिर से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए नज़र आ रहे हैं। शायर ने ख़ास तौर पर इस बंद में परिंदों का हाल अहवाल का जिक्र किया है। शायर कहते हैं कि बारिश आने से तमाम परिंदों के कल्ब जान को तरावत मिली है। बरसात की बदौलत बटेर और कमरी परिंदा अपनी आवाज़ में खुदा ताला की हम्दो सना करते नज़र आते हैं। कमरी यानी फाख्ता की एक किस्म होती है और परिंदे की इसकी जो कुकू से सारे माहौल में जश्न का समा महसूस होता है। गोया कि ऐसा लगता है जैसे कि बटेरे भी इनके साथ मिलकर मौसम जो बरसात है, बरसात के मौसम का जश्न मना रही हों और हर तरफ सरमस्ती और धूम मची हुई हो और हर तरफ हर जो है वो जश्न बहारा या जश्न बरसात मनाया जा रहा हो। इसका मुमासिल शेर हम देख लेते हैं। वो कमरियों की चार तरफ सरू का हजूम, कुकू का शोर, नालाए हक सरू की धूम। इस महफिल बरसात में पपीहा भी अपनी पीपी से और बगला अपनी तूतू से इस खूबसूरत चमन को, इस बाग को, इस ज़मीन की खूबसूरती को गरमाते हुए नज़र आते हैं। हर तरफ हुद हुद की हक हक और फाख्ता की हू हू सुनाई देती है और इस इनकी इन खूबसूरत आवाज़ों से जो ये हमारे खूबसूरत हमारी जो ज़मीन है और ये खूबसूरत जो ख़ित्ता है, ये इसको रौनक रौनक ये इनकी आवाज़ें बख्शती हैं। गोया हर तरफ अपनी आवाज़ में ये सब अल्लाह ताला की हम्दो सना कर रहे हों और अल्लाह ताला की इस नेमत का, इस और अल्लाह की दी हुई बाकी नेमतों का शुक्र अदा कर रहे हों। शायर कहता है कि ना सिर्फ इंसान बल्कि चरिंद और परिंद भी मौसम बारह से या अपनी बरसात के मौसम से फ़ायदा उठाते हुए लुत्फ़ अंदोज़ होते हुए नज़र आते हैं। मौसम बरसात की वजह से हर तरफ अजब करिश्मा साजियाँ होती हुई नज़र आती हैं। मौसम बरसात की धूम हर तरफ है और इस बरसात के बाद जो अल्लाह ताला ज़मीन के जो मनाजिर हैं उनको इतना दिलकश और हसीन बना देता है और ये बरसात का मौसम इतना दिलकश और हसीन इन सब मनाजिर को बना देता है। हर चीज़ धुल कर साफ सुथरी हो जाती है कि सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि परिंदे भी और चरिंद भी और परिंद भी सब जो हैं और दूसरे जानवर भी सब जो हैं वो इस खूबसूरत मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए नज़र आते हैं।
अब इसका मुमासिल शेर हम देख लेते हैं। घटा सावन की काली कलज़म रहमत को छलकाए, चमन का महफिल दामन हमीस गुंचों से भर जाए, हवा मखमूरियों से शाख भाए गुल को बसटाए, पपीहा महफिल अहले चमन ही ही से गरमाए। तो फिर तुम ही तुम ही कहो क्यों ना तुम्हारी याद आए। बंद नंबर छह है। कोई पुकारता है लो ये मकान टपका, गिरती है छत की मट्टी और साइबान टपका, छलनी हुई अटारी कोठा नादान टपका, बाकी था एक उसारा सो वो भी आन टपका, क्या क्या मची है यारो barsatkibharain। और नज़म का नाम है barsatkibharain, शायर का नाम है नज़ीर अकबर आबादी। उनकी ये खूबसूरत बरसात के हवाले से नज़म है। आ, इसके हम अल्फाज मायनी देख लेते हैं। मुश्किल अल्फाज के जो मायनी है वो, और सबसे पहले है मकान का टपकना, और इसका मतलब होता है कि जो छत होती है, घर का जो छत होता है, ख़ास तौर पर जो कच्चे घर होते हैं, उससे पानी टपकना या कतरों का, बारिश के कतरों का या पानी के कतरों का मुसलसल बहना, ठीक है, बूंदे नीचे गिरना। उसके बाद है अटारी। अटारी का मतलब होता है बाला खाना या कोठा, और कोठा कहते हैं मकान के ऊपर का कमरा या छत। और नदान, नदान कहते हैं कि आखिरकार बाद में। और उसारा, उसारा का मतलब होता है तामीर किया, दीवार खड़ी की। और आन टपका खिलाफे तवक्का किसी का आ जाना जो नागवार हो और टपक कर गिरना। अब हम इसकी tashreeh कर लेते हैं। और इस ये जो नज़म है barsatkibharain, नज़ीर अकबर आबादी ने इस में नज़म में बरसात के मौसम की खूबसूरत अंदाज में मंजर कशी की है और इस बरसात के मौसम की तस्वीर कशी करते हुए शायर जो है नज़ीर अकबर आबादी, वो उन्होंने मुख्तलिफ खूबसूरत मनाजिर बयान किए हैं, लेकिन इस बंद में वो इसके कुछ जो मनफी पहलू हैं उस पे हमारी तवज्जो दिलाते हुए कहते हैं कि शायर कहते हैं कि ख़ास तौर पर मकान की छतें बारिश के बाद ख़ास तौर पर मकान की छतों और जो दीवारें हैं उसको शायर जो हैं वो इस बंद में मौजू बनाते हैं और कहते हैं कि बरसात के मौसम में मकान की छतें पानी से भर जाती हैं और हर तरफ पानी ही पानी हो जाता है। ज़्यादा देर छतों पर पानी जब खड़ा रहता है और तो इसकी वजह से छत जो ख़ास तौर पर छत कच्चे होते हैं देहाती इलाकों में तो वो ख़राब होकर टपकने लगती है। और ख़ास तौर पर जब हम देखते हैं कि देहाती इलाकों के छत जो हैं वो पुख्ता नहीं होते, सीमेंट के बने हुए नहीं होते, बल्कि वो मट्टी के बने हुए होते हैं, गारे के बने हुए होते हैं। तो वो वहाँ पे जब पानी खड़ा रहता है तो वो फिर टपकने लगता है छत और वहाँ के जो मकीन होते हैं वो बारिश के मौसम में बारिश को लुत्फ़अंदोज़ होने की बजाय उस मौसम से वो परेशान हो जाते हैं। गोया शायर ऐसे लोगों की इस बंद में कहानी सुना रहा है कि जिनकी छतें टीन की या मट्टी की बनी हुई होती हैं। तो इसका मुमासिल शेर हम देख लेते हैं। बना है जो वो टीन का साइबा है उस वक्त आर्गन का इस पर गुमा। शायर कहते हैं कि मौसम बारह यानी बरसात के मौसम में हर तरफ पानी के बहने की आवाज़ आती है और ऐसा लगता है कि जैसे हर तरफ पानी ही पानी मौजूद हो। और इसमें मुमासिल शेर हम देख लेते हैं। गई अछट नींद पानी के शोर से, बही जाती हैं नालियां जोर से। नज़ीर अकबर आबादी जो हैं वो अवामी शायर हैं और उन्होंने अपनी अक्सर शायरी में लोगों के एहसासात, आम लोगों के एहसासात, जज्बात और उनकी परेशानियां और उनके मसाइल को बयान किया है। और इस बंद में भी उन्होंने आम लोग जो ख़ास तौर पर देही इलाकों में रहते हैं, उनके घर कच्चे होते हैं, मकान की छतें कच्ची होती हैं, उसके बारे में बता कहते हैं कि बारिश की वजह से छतों और दीवारों में पानी खड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से इनमें सुराख हो जाते हैं और इनमें से मट्टी गिरने लगती है और फिर बारिश का पानी टपक टपक कर सारे घर को ख़राब कर देता है। बारिश के मौसम से में जो बारिश का मौसम होता है उससे सहन और बाला खाना यानी छत भी नहीं बच सकता और इनमें भी हर तरफ पानी पानी हो जाता है। गोया शायर जो हैं वो इस बंद में मुफलिस और गरीब लोगों का अहवाल बयान करते हैं। इसमें मुमासिल शेर हम लिख लेते हैं। छत गिरने का किसी जा गुल शोर हो रहा है, दीवार का भी धड़का कुछ हो खो रहा है, दर दर हवेली वाला पर आन रो रहा है। मुफलिस सूझ पड़े मैं मैं दिल शाद हो रहा है, मुफलिस सूझ पड़े मैं दिल शाद हो रहा है।
ये जो बंद है ये मुखम्मस है और ये बंद हकीकत पसंदी, वाकया नगारी, शगुफ्तगी, रवायत से गुरेज की अक्कासी करता है। आखिरी मिसरे में शायर ने बरसात की धूम का जिक्र किया है और शायर ने कहा, कहा है कि बारिश जो होती है वो उसकी वजह से, चाहे वो बारिश के मनफी असरात हो या मुस्बत असरात, उसकी वजह से हर जगह बारिश के होने की धूम मच जाती है। गोया के मनाज बरसात के जो मनाजिर हैं वो माहौल में रौनक और चहल पहल बढ़ा देते हैं। बंद नंबर सात, कीचड़ से हो रही है जिस जा जमीन फिसलनी, मुश्किल हुई है वहां से हर एक को राह चलनी। फिसला जो पाँव पगड़ी मुश्किल है फिर संभलनी, जूती गिरी गड़ी तो वहां से क्या ताब फिर निकलनी। क्या क्या मची है यारो barsatkibharain। नज़म का नाम barsatkibharain, शायर का नाम नज़ीर अकबर आबादी है। अब इसके हम अल्फाज के मायनी देख लेते हैं। मुश्किल अल्फाज जो हैं उसका क्या मतलब है ये हम देख लेते हैं। सबसे पहले है कीचड़। कीचड़ का मतलब होता है गीली मट्टी या दलदल। और उसके बाद है फिसलनी, चिकनी या फिसलना, के जहाँ से हम पाँव दबाकर ना चल सके बल्कि हम फिसल जाएं, ठीक है। और वहाँ, वहाँ का मतलब होता है वहाँ, ये उसका मुखफ़्फ़ है। और संभलनी, संभलना का मतलब होता है गिरने से बचना, महफूज होना। और ताब, ताब का मतलब होता है कि ताकत। निकलनी, निकलनी का मतलब होता है कि किसी चीज से आज़ाद होना या उभरना। इसकी tashreeh हम देख लेते हैं कि इस नज़म में बरसात के मौसम की मंजर कशी करते हुए शायर जो है नज़ीर अकबर आबादी वो कहते हैं कि बरसात का जो मौसम होता है वो अपने साथ रौनक और चहल कदमी को बढ़ा देता है। और शायर कहते हैं कि बरसात के दौरान और बरसात के बाद जो वाक़यात पेश आते हैं, ख़ास तौर पर मनफी और मुस्बत दोनों का जिक्र शायर ने किया है। और इससे पहले जो हमने पढ़ा वो मुस्बत और मनफी दोनों पढ़ चुके हैं। तो इसमें शायर कहते हैं कि बारिश की वजह से जो पानी पानी खड़ा होता है मुख्तलिफ जगहों पर, ज़मीन पर, और जो ज़मीन जहाँ पे कच्ची होती है, मट्टी वाली ज़मीन होती है, वहाँ पे इस ये पानी जो है वो कीचड़ में तब्दील हो जाता है और ये कीचड़ जो है वो ज़मीन को फिसलना कर देता है और इस जगह से चलने में इंसान को बहुत ही मुश्किल दरपेश होती है। शायर कहता है कि अगर बारिश के पानी में ए, किसी का पाँव फिसल गया और वो गिर गया तो इसे अपनी जो पगड़ी है वो संभालना मुश्किल हो जाता है। और उसके बाद उसका जो जूता होता है वो उस कीचड़ में इतना अंदर धंस जाता है और कहीं गुम हो जाता है कि फिर उसका मिलना नाहाल हो जाता है, मिलना मुश्किल हो जाता है। और शायर जो है वो आ, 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 उन इलाकों की मंजर कशी कर रहे हैं कि जो जो कि जहाँ पे पक्की और पुख्ता सड़कें नहीं होती, पुख्ता रास्ते नहीं होते, बल्कि कच्ची सड़कें और कच्चे रास्ते होते हैं। और वहाँ पे जब बारिश होती है तो वहाँ के लोग बारिश के मौसम को एंजॉय करने की बजाय मुश्किल में पड़ जाते हैं और परेशानी का शिकार हो जाते हैं कि अगर वो घर से बाहर हैं, अगर वो घर में हैं तो उनकी कच्ची जो मकान है, कच्चे जो छत हैं वो टपकने लगते हैं और अगर वो बाहर हैं तो बाहर के जो कच्चे और मट्टी वाले रास्ते हैं वो पानी के खड़ा हो जाने की वजह से वो कीचड़ और का शिकार, कीचड़ उस वहाँ बन जाता है और वहाँ से पैदल गुजरना और पैदल चलना भी मुश्किल हो जाता है। और अगर उस रास्ते से कोई चल रहा हो तो फिर उस रास्ते पर वो आसानी से बाहर अपने घर तक पहुंचना उसका बहुत ही ज़्यादा मुश्किल पेश आती है उसको। बल्कि अगर वहाँ से वो चल रहा है तो उसका पाँव जो है वो ज़मीन में अंदर तक धंस जाता है और उसकी जो जूती है वो भी कहीं वहीं गुम हो जाती है। कि ऐसे लगता है कि जैसे जैसे हम सहरा की रेत में चल रहे हों और हमारी जो पाँव है वो रेत में धंस रहे हों और हमारे, हमसे चलना मुश्किल हमें पेश आ रही हो। असल में शायर जो है अपने दोस्तों को मुखातिब करते हुए आखिर में कहता है कि क्या क्या मची है यारो barsatkibharain, यानी बरसात का मौसम जब आता है तो वो अपने साथ इतना शोर गुल, इतनी धूम, इतनी मस्ती लेकर आता है कि हर जगह उसके कहीं उसके खूबसूरत मनाजिर की वजह से और कहीं उस बारिश के होने से के नुकसानात की वजह से हर जगह उसी की धूम होती है। हर कोई उस बरसात का और उसके बाद के असरात का जिक्र करता हुआ नज़र आता है। इस नज़म की tashreeh आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमारी videos को लाइक और शेयर करें और हमारी videos को पूरा सुना करें। और इसके साथ ही अल्लाह ताला मुझे और आपको नेकी की राहों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अपना और अपने प्यारों का रखिएगा बहुत सा ख्याल और हमें दीजिएगा इजाज़त। रब राखा, अल्लाह ब्लेस you. और अपनी सेहत का रखिएगा बहुत सा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।